नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Gauss Law in Electrostatics को डिस्कस करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, Electricity and Magnetism का ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, इस Gauss Law in Electrostatics के पहले हमें कुछ चीज़ें जाननी थोड़ी आवश्यक है, जैसे कि Coulomb's law, Coulomb's law in vector form, okay, electric field, electric field lines, okay, electric flux, solid angle, ये सारी चीज़ें हमें जाननी जरूरी है। ओके, तो ये हम लोग एक आने वाले वीडियो में इस सबको एक साथ डिस्कस करेंगे एक ही वीडियो में। ओके, और हम लोग Gauss Law in Electrostatics, okay, इसके बाद है ना, इसमें हम लोग इंटीग्रल फॉर्म देखेंगे गॉसेस लॉ का। इसके बाद हम लोग गॉसेस लॉ के Differential form को एक वीडियो में डिस्कस करेंगे, एंड then हम लोग गॉसेस लॉ के एप्लीकेशंस को डिस्कस करेंगे, जहां पर हम लोग देखेंगे अलग-अलग तरह के, जैसे होता है ना, है ना, electric field intensity due to infinite line charge, electric field intensity due to spherical charge, cylindrical charge, okay, इस तरह के जो भी एप्लीकेशंस है उन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोस में। ओके, तो पहले जो है हमें यहाँ पर समझना चाहिए कि आखिर ये Gauss Law in Electrostatics क्या है, क्या कहता है। ऐसे बेसिकली हम लोग सब कोई इसे क्लास ट्वेल्थ में पढ़ चुके हैं, बट bsc Physics में भी है तो हमें इसे ज़रूर से ज़रूर पढ़ना चाहिए। ऐसे स्टेटमेंट हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है, बट हमें थोड़ा समझना चाहिए कि आखिर ये कहता क्या है। देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, है ना, इसे हम लोग एक छोटा सा यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल से समझने का कोशिश करते हैं। हमारा ये गॉसेस लॉ जो है ये एक्चुअली में जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है फाई ई और जो चार्ज क्लोज सरफेस के द्वारा इनक्लोज किया जाता है, इन दोनों के बीच का रिलेशन हमें ये गॉसेस लॉ देता है, है ना। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि इन दोनों को रिलेट करता है ये गॉसेस लॉ। मान लीजिए कि आपके पास एक क्लोज सरफेस, कुछ इस प्रकार का एक क्लोज सरफेस है, ओके, स्फेरिकल सरफेस नहीं, क्लोज सरफेस है, है ना, एक हाइपोथेटिकल क्लोज सरफेस कह सकते हैं जिसको हम लोग गॉसियन सरफेस कहते हैं। ओके, हम लोगों ने मान लीजिए यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल सरफेस कंसिडर कर लिया और इस सरफेस के अंदर मान लेते हैं कोई एक चार्ज क्यू जो है या पॉजिटिव क्यू चार्ज जो है अंदर में, है ना, रिसाइड कर रहा है। तो जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा थ्रू दिस क्लोज सरफेस, ये जो क्लोज सरफेस है, मान लेते हैं क्लोज सरफेस को एस ले लिए, तो ये जो क्लोज सरफेस एस है इसके थ्रू जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा, जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा फाई ई, ये इक्वल होता है आपका one by epsilon naught times the charge enclosed by this close surface, इससे इक्वल होता है phi E is equal to Q by epsilon naught, जहां पर एप्सिलॉन नॉट क्या है, परमिटिविटी है आपका फ्री स्पेस का, क्यू जो है चार्ज जो ये सरफेस इनक्लोज किया है, और फाई ई क्या है, electric flux through this surface. Okay, समझ पा रहे हैं आप, है ना। यही चीज जो है Gauss Law in Electrostatics हमें कहता है, है ना। ओके, या फिर एक रिलेशन देता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स और चार्ज जो क्लोज सरफेस इनक्लोज किया है। आइए इसके स्टेटमेंट को देखते हैं कि आखिर इसका स्टेटमेंट क्या कहता है। It states that the total electric flux through a closed surface is equal to 1 by epsilon naught times the net charge enclosed by the surface. Okay, है ना, नेट चार्ज जो सरफेस इनक्लोज्ड है, सरफेस के अंदर इनक्लोज्ड या सरफेस जो नेट चार्ज इनक्लोज कर रही है, है ना, one by epsilon naught time that charge, है ना, जो है हमारा टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स इक्वल होता है। अगर हम लोग इसको मैथमेटिकली लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं मैथमेटिकली, ओके, यहाँ पर देखिएगा मैथमेटिकली हम लोग इसको कुछ इस प्रकार से लिखते हैं। इलेक्ट्रिक फ्लक्स जिसको फाई ई से डिनोट करते हैं, phi E is equal to integral over close surface arrow E dot n cap D S, okay, is equal to Q by epsilon naught. This is the mathematical form, या फिर ऐसा कह सकते हैं मैथमेटिकली हम लोग कुछ इस प्रकार से गॉसेस लॉ को लिख सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये वाला जो हिस्सा है, मतलब ये जो हिस्सा है phi E is equal to integral over close surface S arrow E dot n cap D S, okay, इस हिस्से को हम लोग कहते हैं integral form of Gauss's law, integral form, integral form of Gauss law, okay, इसको हम लोग integral form of Gauss's law कहते हैं। इसका Differential फॉर्म भी होता है, उसको अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके, तो यहाँ तक आपने सारी चीज़ें समझ ली। अब बात है कि हम लोग इसको प्रूफ कैसे कर सकते हैं, ओके, है ना, कैसे इसको प्रूफ किया जाए। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, इसको प्रूफ करने के लिए हमें यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल सरफेस जिसको हम लोग गॉसियन सरफेस कर कहते हैं उसको यहाँ कंसिडर करना होगा। मान लीजिए, चलिए यहाँ लिखते हैं प्रूफ, प्रूफ, ठीक है। मान लीजिए कि हमारे पास जो है यहाँ पर हमने एक सरफेस कंसिडर कर लिया जो स्फेरिकल सरफेस तो नहीं है, है ना, लेकिन एक हाइपोथेटिकल सरफेस है, ठीक है। मान लेते हैं इस पर यहाँ पर एक पॉइंट ओ है, ओके, और इस पॉइंट ओ पर जो है एक पॉजिटिव चार्ज क्यू जो है रखा हुआ है, और ये जो क्लोज सरफेस है इस क्लोज सरफेस पर ही मान लीजिए हम लोग एक पॉइंट पी कंसिडर कर लेते हैं, है ना। ये जो क्लोज सरफेस है, है ना, इस चलिए इस क्लोज सरफेस को एस ले लेते हैं। इस क्लोज सरफेस पर ही हम लोगों ने एक पॉइंट पी कंसिडर कर लीजिए, और मान लीजिए ये जो चार्ज है इस चार्ज से हमारा पॉइंट पी का जो डिस्टेंस है उसको स्मॉल are ले लिए, ठीक है। ओके, समझ पा रहे हैं थिंग्स। हम लोगों ने क्या किया मेरे प्यारे व्यूवर्स, है ना, यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल सरफेस, ओके, जिसको हम लोग गॉसियन सरफेस कहते हैं, okay, Gaussian surface, hypothetical surface होता है एक, ओके, इसको यहाँ पर कंसिडर किए गॉसियन सरफेस को, जिसको हम लोग एस से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ओके। और हम लोगों ने यहाँ पर एक पॉइंट ओ लिया है जिस पर एक चार्ज पॉजिटिव क्यू रखा हुआ है, ओके, और ये जो सरफेस है एस, इस पर ही हम लोग एक पॉइंट पी ले लिया है, ओके। तो यहाँ से चार्ज जहाँ पर रखा हुआ है और जो पॉइंट है इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हम लोग स्मॉल are से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब मान लीजिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जो है यहाँ पर, यहाँ पर एक स्मॉल सरफेस ds consider कर लेते हैं, ओके, इस सरफेस पर ही, मतलब ये जो क्लोज सरफेस है इस पर भी, इसी पर हम लोग एक स्मॉल एरिया या स्मॉल सरफेस ds कंसिडर कर लेते हैं। मान लीजिए ये स्मॉल सरफेस है या स्मॉल एरिया कहें तो, स्मॉल क्लोज्ड एरिया कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ds, है ना, ये कंसिडर कर लेते हैं। यहाँ तक समझ पा रहे होंगे थिंग्स आप। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हमें पता है कि यहाँ पर चार्ज है और यहाँ पर पॉइंट पी है। ओके, तो इस पॉइंट पर क्या होगा, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटेंसिटी होगा इस पॉइंट पर, है ना, क्योंकि यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है इस चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो ऑब्वियस सी बात है इस पर कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगा, है ना, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड यहाँ पर अप्लाई हो रहा होगा। तो चलिए मान लेते हैं कि यहाँ पर जो आपका मैग्नीट्यूड होगा, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड के इंटेंसिटी का, चलिए उसको एरो ई ले लेते हैं। ओके, और ये किससे इक्वल होगा, ये इक्वल होगा आपका one by four pi epsilon naught, uh, into Q by R square से इक्वल होगा। ठीक है, इसको इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं, है ना, समझ पा रहे हैं? हमारा जो चार्ज क्यू है उसके कारण पॉइंट पी पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है उसका मैग्नीट्यूड जो है हम लोग arrow E is equal to one by four pi epsilon naught Q by R square लिए हुए हैं। ओके, ये समझ गए होंगे आप अच्छे से। ओके, अब यहाँ पर ये जो स्मॉल सरफेस हम लोग ले रहे हैं या स्मॉल एरिया जो ले रहे हैं डी एस, ओके, मान लेते हैं let d phi E be the total electric flux, okay, total electric, total electric flux, electric flux, okay, total electric flux passing, okay, through, okay, total electric flux कहेंगे, है ना, फ्लक्स थ्रू कहेंगे, पासिंग नहीं रखते हैं, ठीक है। Let d phi E be the total electric flux through the area D S, है ना, ये जो एरिया या small surface, small close surface जो हम लोग कंसिडर किए हैं डी एस, ओके, इसके थ्रू जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है उसको हम लोग डी फाई ई ले लेते हैं। ओके, तो ये जो डी फाई ई है ये एक्चुअली किससे इक्वल हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा आपका, आ, इसको हम लोग इससे इक्वल करेंगे ना, यहाँ इंटीग्रल नहीं आएगा, arrow E dot N cap D S से इक्वल हो जाएगा, है ना। जहाँ पर ये जो एन कैप है ये एक्चुअली ये जो आप देख रहे हैं ना, है ना, ये जो सरफेस है इस सरफेस के नॉर्मल एक यूनिट वेक्टर होता है, इस सरफेस डी एस के नॉर्मली एक यूनिट वेक्टर है एन कैप, और है ना एरो ई जो है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है, ओके, पॉइंट पी पर, और डी एस जो है आपका ये स्मॉल एरिया। ओके, नाउ मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमें पता है एरो ई का वैल्यू, एरो ई का वैल्यू यहाँ पर रखिए तो फ्रॉम वन, ओके, फ्रॉम वन, ठीक है, एरो ई का वैल्यू रखिए one by four pi epsilon naught dot Q by R square, okay, N cap D S, ठीक है, है ना। ये यहाँ पर डॉट रहेगा और इसको साथ में ले आते हैं सबको, ठीक है, ओके। अब इसका, इसका जो कार्य है वो हम लोग यहाँ पर करते हैं। यहाँ देखिएगा d phi E is equal to arrow E dot N cap D S, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग एरो ई का वैल्यू थोड़ा बाद में पुट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा arrow E dot N cap D S है, इसको ऐसे लिख लीजिए E D S cos theta, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट है तो हम लोग इसको जो है, है ना, सॉल्व कर लिए डॉट प्रोडक्ट को। और एन कैप चूंकि यूनिट नॉर्मल वेक्टर है तो इसका मैग्नीट्यूड वन से इक्वल होगा, तो E D S cos theta आ जाएगा। अब ये जो थीटा है ये क्या है भैया, थीटा जो है एक्चुअली में क्या है, एंगल है एरो ई और एन कैप के बीच का, है ना। मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का जो डायरेक्शन होगा इलेक्ट्रिक फील्ड का, वो इस डायरेक्शन में होगा, ओके। और जो यूनिट नॉर्मल है इन दोनों के बीच का जो एंगल है उसको हम लोग थीटा से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम लोग इस वैल्यू को रखते हैं, एरो ई के वैल्यू को, क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q by R square D S cos theta, ठीक है। अब यहाँ देखिए हमारे पास आ, इसको हम लोग कुछ ऐसे लिख लेते हैं, Q by four pi epsilon naught R square, okay, D S cos theta. अब ये जो डी फाई है ये क्या है, ये एक्चुअली में आपका स्मॉल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, है ना, जो इस स्मॉल एरिया डी एस के थ्रू है, है ना। तो जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा, है ना, total electric flux, total electric flux through, through the close surface, okay, through the close surface S is क्या होगा, ये कैसे पता चलेगा, ये पता चलेगा जब हम लोग इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो चलिए मान लेते हैं total electric flux phi E है, तो ये किससे इक्वल हो जाएगा, integral over close surface d phi E से इक्वल हो जाएगा, है ना, ओके। अब डी फाई ई का वैल्यू क्या है हमारे पास, integral over close surface Q by four pi epsilon naught R square D S cos theta, okay, ये है, है ना। अब इसमें से कांस्टेंट कौन कौन सा है उसको बाहर निकाल लेते हैं। क्यू कांस्टेंट है, four pi epsilon naught constant है, okay, integral over close surface S, यहाँ पर आपका क्या क्या हो जाएगा, D S cos theta by R square, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर थोड़ा हमें फिगर पर वापस आना चाहिए मेरे प्यारे व्यूअर्स। देखिए यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ से कुछ डॉटेड लाइंस कुछ इस प्रकार से ड्रॉ करें ताकि यहाँ पर हमें एक कोन मिल सके इस प्रकार का, ओके। तो यहाँ पर ये जो स्मॉल एरिया हम लोग कंसिडर किए हैं, ये जो स्मॉल क्लोज्ड एरिया हम लोग कंसिडर किए हैं, ये यहाँ पर ओ पर जो है एक सॉलिड एंगल बनाएगा। ये जो ओ है, पॉइंट ओ, यहाँ पर एक सॉलिड एंगल सबस्टेंड करेगा जिसको हम लोग डी ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। और ये जो डी ओमेगा है, ये जो सॉलिड एंगल है, ये इक्वल होता है आपका Cos theta by R square, है ना, D S cos theta by R, R square से इक्वल होता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए D S cos theta by R square जो है किससे इक्वल हो जाएगा, डी ओमेगा से, जो सॉलिड एंगल है Q by four pi epsilon naught integral over close surface D omega से इक्वल हो जाएगा। अब थोड़ा सा गौर कीजिए, हम लोग क्या कहें, हम लोग ये कहें मेरे प्यारे व्यूअर्स कि ये जो क्लोज सरफेस डी एस है ये क्या कर रहा है, एक सॉलिड एंगल सबटेंड कर रहा है ओ पर डी ओमेगा। ओके, लेकिन सॉलिड एंगल जब हम लोग पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम लोग देखते हैं कि भैया जब कोई भी क्लोज्ड सरफेस है ना सॉलिड एंगल सबटेंड करता है तो वो सॉलिड एंगल जो है फोर पाई से इक्वल होता है। ओके, फोर पाई रेडियन से इक्वल होता है। तो यहाँ पर डी ओमेगा जो है, मतलब जो integral over close surface D omega है, इसका वैल्यू आपका फोर पाई से इक्वल आ जाएगा। ओके, है ना, इसका जो वैल्यू है वो फोर पाई से इक्वल हो जाएगा, Q by four pi epsilon naught into four pi हो जाएगा। ठीक, समझ पा रहे थे इनको। अब जो है यहाँ पर देखिएगा, हम लोग अगर फोर पाई और फोर पाई कैंसिल कर दे तो हमारे पास क्या बचेगा, Q by epsilon naught. Okay, मतलब फाई ई क्या मिल रहा है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट। अब देखिए हमें यही तो प्रूव करना है, phi is equal to Q by epsilon naught, मतलब जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है थ्रू द सरफेस एस वो किससे इक्वल है, one by epsilon naught times the charge enclosed by the surface. Okay, so यहाँ पर जो है हमारा गॉस लॉ क्या होता है, प्रूफ हो जाता है। ओके, अब यहाँ पर एक चीज़ और समझने वाली बात है कि मान लीजिए कि हमें, हम लोग तो यहाँ क्लोज सरफेस में केवल सिंगल चार्ज कंसिडर किए हैं, लेकिन मान लीजिए कि जो क्लोज सरफेस है इसके अंदर सिंगल चार्ज ना होकर के कई चार्जेस हों। मान लीजिए Q one, positive Q one लेंगे, positive Q two, positive Q three, negative Q one prime, negative Q two prime, है ना, इस प्रकार का चार्जेस अगर, है ना, कई चार्जेस जो हैं इस सॉलिड सरफेस एस के अंदर प्रेजेंट है, तब क्या होगा, है ना, तब ये जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है थ्रू दिस सरफेस एस या through this close surface S, है ना, उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखिए इस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा हम लोग यह, ये यहाँ पर देखते हैं। अब सेवरल चार्जेस जो है, है ना, उन सब का सम हम लोग ले लेते हैं, ठीक है ना, कुछ इस प्रकार से, one by epsilon naught times Q one plus Q two plus Q three, okay, and so on, minus Q one prime minus, अच्छा एक मिनट, माइनस तो है ही ना, Q two prime, okay, minus Q three prime and so on, okay, and will take it one by epsilon naught sigma Q, और ये, ये जो समेशन क्यू है इसको हम लोग कैपिटल क्यू में बदल देंगे, Q epsilon naught. Okay, so phi is equal to capital Q by epsilon, epsilon epsilon naught, ठीक है, ये हो जाएगा आपका, मतलब यहाँ पर ठीक से लिख देते हैं phi is equal to capital Q by epsilon naught, जहाँ पर कैपिटल क्यू क्या है, है ना, टोटल, मतलब टोटल चार्जेस का सम है। ओके, सो अगर नंबर ऑफ चार्जेस प्रेजेंट है क्लोज सरफेस एरिया के अंदर तो उन सारे चार्जेस का हम लोग सम लेंगे। ओके, क्योंकि वो सारे चार्जेस जो है मिल करके टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कंट्रीब्यूशन करती है, ठीक है। ओके, जैसे हम लोग सिंगल चार्ज लिए तो वो सिंगल चार्ज भी कंट्रीब्यूट कर रही थी इलेक्ट्रिक फ्लक्स को, उसी प्रकार अगर नंबर ऑफ चार्जेस प्रेजेंट हो तो वो सारे चार्जेस मिल करके कंट्रीब्यूशन करती हैं, ठीक है। अब देखिए ये सारी चीज़ें आप समझ रहे हैं कि भैया Gauss Law in Electrostatics क्या है, इसको कैसे प्रूव कर सकते हैं। बेसिकली हमें समझना है कि गॉस लॉ ऑफ Electrostatics क्या है और इसका प्रूफ जो है बहुत ईजी है। अब देखिए यहाँ तक सारी चीज़ें हम लोग समझ गए, लेकिन एक चीज़ अभी तक ऐसा है जो हम लोग नहीं समझे। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हम लोग यहाँ पर जो चार्ज लिए थे वो पॉजिटिव क्यू क्या था, सॉल, जो हमारा क्लोज सरफेस है उसके अंदर था चार्ज। लेकिन मान लीजिए कि ये जो हम लोग का चार्ज है ये क्लोज सरफेस के बाहर होता तो देखिए अगर हमारा चार्ज क्लोज सरफेस के बाहर होता तो इस स्थिति में जो हमारा चार्ज है ना वो इलेक्ट्रिक फ्लक्स पर किसी प्रकार का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करता, ठीक है। ध्यान रखिएगा हम लोग जो यहाँ पर चार्ज लिए हैं वो क्लोज सरफेस के अंदर है, लेकिन मान लीजिए चार्ज जो है क्लोज सरफेस के बाहर होता तो इसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा total electric flux through this surface S. Okay, so आज के इस वीडियो में हम लोग Gauss Law in Electrostatics को डिस्कस किए। अगर आपको कुछ भी डाउट है, कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि आपका जो भी डाउट है उसको हम लोग क्लियर कर सकें। और यहाँ पर ये जो सॉलिड एंगल के बारे में आपको हम लोग बताएँ कि ये जो आपका ये, ये जो वैल्यू है D S cos theta by R square, ये एक्चुअली डी ओमेगा से इक्वल होता है, है ना। ये सॉलिड एंगल है जो ये स्मॉल एरिया डी एस यहाँ पर सब्टेंड किया, सबटेंड करता है, ठीक है, डी ओमेगा से इक्वल है, ठीक है, डी ओमेगा। और ये जो integral over close surface D, integral over close surface D, D omega है, ये इसका वैल्यू जो है फोर पाई रेडियन से इक्वल होता है, क्योंकि ये जो integral over close surface D omega है ये एक्चुअली में टोटल है ना, टोटल सॉलिड एंगल की बात करिए, टोटल सॉलिड एंगल जो इस क्लोज सरफेस एस के द्वारा सबस्टेंड किया जाएगा विद इन इट, ओके, उसकी ये बात कर रही है। तो ये जो है, है ना, क्लोज सरफेस के लिए फोर पाई रेडियन से इक्वल होता है, इसलिए हम लोग डायरेक्ट फोर पाई लिए और कैंसिल करके इस चीज़ को प्रूफ किए, ठीक है। तो आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि आपका जो भी डाउट है उसको हम लोग क्लियर कर सके। और है ना, जो Differential फॉर्म है Gauss's Law in Electrostatics का, उसको आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये इसका इंटीग्रल फॉर्म, ओके। और मेरे प्यारे व्यूवर्स देखिए, हम लोग जो एप्लीकेशन है गॉसेस लॉ का उसको बहुत जल्द डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, है ना। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियोस में।